तो यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको top ten South Indian thriller movies के बारे में बताऊंगा जिनमें ज्यादा suspense मूवीज हैं जो अपने suspense एंड थ्रिल से आपको एंड तक फिल्म से बांधे रखेगी। सभी मूवीज में आपको आई कैचिंग स्टोरी देखने को मिलती है। तो हाय दोस्तों, मैं हूं प्रिंस और आज मैं आपको top ten best South Indian thriller movies के बारे में बताऊंगा जिन्हें आप सब के साथ देख सकते हो क्योंकि अभी इन मूवीज की हिंदी डबिंग नहीं हुई है। तो स्टार्ट करते हैं नंबर टेन से, जो एक इन्वेस्टिगेटिव suspense मूवी है और जिसकी एंडिंग आपके दिमाग को सच में घुमा देगी और जो फिल्म देखते वक्त आप सोच भी नहीं सकते थे। तो नंबर टेन पे है तमिल मूवी कालिदास, जिसका लीड रोल में है भरत और ये मूवी कहानी है एक बहुत ही ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर की, जो फिल्म में एक बहुत ही अजीब केस को सोल्व करने की कोशिश करता है। तो फिल्म में बहुत सी औरतें एक के बाद एक सुसाइड कर रही होती हैं जो एक्चुअली में मर्डर्स होता है। तो क्या इंस्पेक्टर कालिदास इस केस को सोल्व कर पाएंगे और उस खूनी को पकड़ पाएंगे? इसके लिए आपको मूवी देखनी होगी। ये मूवी दोस्तों सच में बहुत ही अच्छी है, आपको स्टोरी से हुक रखती है और क्लाइमेक्स में जो आपको मजा आने वाला है वो तो पूछो ही मत। इस मूवी को आप जी फाइव के ऐप पे देख सकते हो। नंबर नाइन नेट्रिकन। तो नेट्रिकन एक तमिल Thriller मूवी है जिसे डायरेक्ट डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे रिलीज किया गया था और इस मूवी के लीड रोल में है नयनतारा एंड अजमल अमीर। तो फिल्म में एक ऐसा आदमी होता है जो लड़कियों को किडनैप करता है और उन्हें सेक्सुअली हैरेस करता है। तो एक दिन नयनतारा भी उसके चंगुल में फंसने वाली होती है, बट लकीली वो वहां से भाग पाती है। भागने के बाद वो डिसाइड करती है कि चाहे कुछ भी हो वो उसे पुलिस के हाथों पकड़वाएगी, लेकिन चूंकि नयनतारा अंधी है तो इस बीच उसे क्या क्या परेशानी झेलनी पड़ती है और क्या वो उसे पकड़ भी पाएगी या नहीं, इसके लिए आपको मूवी देखनी होगी। तो ओवरऑल नेट्रिकन एक एवरेज Thriller मूवी है जो आपको एंगेज तो रख पाती है, बट इसकी स्टोरी काफी प्रिडिक्टेबल हो जाती है, जिस वजह से आप इस मूवी का पूरा मजा नहीं उठा पाते। लेकिन हाँ, जो इस मूवी की एंडिंग है वो बहुत ही वायलेंट है और जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। इसे आप हॉट स्टार पे देख सकते हो। नंबर एट थिम्मारुसु। तो सत्यदेव की एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग मूवी जिसे आपको मिस नहीं करनी चाहिए क्योंकि मूवी की suspense बहुत ही औसम है। तो थिम्मारुसु एक suspense Thriller मूवी है जो कहानी है एक वकील की जो एक बार टेंडर को इंसाफ दिलाने की कोशिश करता है जिसे एक मर्डर के झूठे आरोप में कई सालों पहले फंसाया गया था। साथ ही उसे उस असली खूनी को भी पकड़ना है जिसने उस दिन खून किया था। तो वो बार टेंडर किसके खून की वजह से जेल गया था और असली खूनी कौन है, इसके लिए आपको मूवी देखनी होगी। यह मूवी दोस्तों कन्नड़ा suspense मूवी बिरबल ट्रायोजी का रीमेक है। तो अगर आपने वो फिल्म देखी है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हो, लेकिन अगर नहीं देखी तो इस suspense से भरी मूवी को आपको मिस नहीं करनी चाहिए। ये फिल्म आपको नेटफ्लिक्स पे देखने को मिल जाएगी, वहीं पे बीरबल ट्रायोजी मूवी को आप प्राइम वीडियो पे देख सकते हो। एक और बात दोस्तों, इस वीडियो में मैंने मूवी की रैंकिंग रैंडम रखी है तो कोई भी Best Movies किसी भी नंबर पे आ सकती है, बट ऑलमोस्ट वीडियो की सभी मूवीज बेस्ट ही हैं।
नंबर सेवन गॉडफादर। तो गॉडफादर एक तमिल Thriller मूवी है जो डेफिनेटली आपको देखनी चाहिए, क्योंकि फिल्म में जिस तरह से एक पिता अपने बेटे को एक बहुत ही खतरनाक गैंगस्टर से बचाने की कोशिश करता है वो बहुत ही थ्रिलिंग है और एंगेजिंग है। मूवी की स्टोरी के बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि मूवी की स्टोरी काफी सिंपल है, बट जो सर्वाइवल ड्रामा हमें यहाँ पे देखने को मिलता है वो नो डाउट इंगेजिंग है। तो इस मूवी को आप जी फाइव पे देख सकते हो। नंबर सिक्स थित्तम इरंडू, जिसे प्लान बी के नाम से भी जाना जाता है। तो प्लान बी एक तमिल क्राइम मूवी है जिसका लीड रोल में है ऐश्वर्या राजेश, सुभाष सेल्वन एंड गोकुल आनंद। तो ये मूवी आपको डेफिनेटली देखनी चाहिए क्योंकि जिस तरह से एक क्राइम Thriller के फॉर्म में ये मूवी बेस्ट विजुअल्स को दिखाते हुए एक सोशल इशू पे बात करती है वो मुझे काफी पसंद आई है। तो फिल्म में एक दिन ऐश्वर्या राजेश की फ्रेंड दीपा मिस हो जाती है, जिसके बाद पुलिस को एक जली हुई कार मिलती है और एक बॉडी भी उसमें मिलती है, जिसकी फोरेंसिक के बाद ये मालूम चलता है कि ये कार उसकी फ्रेंड दीपा की ही थी। तो सभी को ऐसा लगता है कि ये एक कार एक्सीडेंट था, पर ऐश्वर्या को इस पर यकीन नहीं होता कि तभी उसे कुछ इन्वेस्टिगेशन के बाद कुछ फिंगरप्रिंट्स मिलती है जो एक अनजान आदमी की थी, जिसके बाद उसका शक और भी पक्का हो जाता है और वो खूनी को ढूंढने की कोशिश करने लगती है। तो ये मूवी दोस्तों काफी इंटरेस्टिंग है, इसकी क्लाइमेक्स आपको हैरान कर देगी। हाँ, कुछ लोगों को डिसअपॉइंट भी कर सकती है, बट ये मूवी आपको देखनी चाहिए। फिल्म में आपको कुछ नया देखने को मिलने वाला है। इसे आप सोनी लिव के ऐप पे देख सकते हो। नंबर फाइव वार्थान। तो वार्थान एक मलयालम Action thriller मूवी है जिसका लीड रोल में है फहाद फासिल एंड ऐश्वर्या लक्ष्मी। तो वार्थान भी एक बहुत ही इंगेजिंग Thriller मूवी है जिसमें बेस्ट स्टोरी के साथ आपको फहाद फासिल की ऑसम परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। तो वार्थान की कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड थ्रिलिंग है। तो फिल्म में अबिन एंड प्रिया, जिसका कैरेक्टर फहाद एंड ऐश्वर्या प्ले करती हैं, वो दुबई से अपने गांव रहने के लिए आती हैं, जहां पे कुछ लोगों की नजर प्रिया पे होती है और वो सभी उसे हर समय स्टॉक कर रहे होते हैं। तो वो जगह दोनों के लिए नई थी और वहां पे वो पूरी तरह से सेफ नहीं थे। तो किस तरह से वो दोनों वहां पे रहते हैं और उन लोगों का सामना करते हैं, इसके लिए आपको मूवी देखनी होगी। एक्चुअली दोस्तों इस मूवी की कहानी कुछ और ही है जो आपको बताना मैं पसंद नहीं करूंगा क्योंकि आपका मजा खराब हो सकता है, बट इतना श्योर रहिए कि इस फिल्म को देखने में आपको काफी मजा आने वाला है। इसे भी आप हॉटस्टार पे फ्री में देख सकते हो। नंबर फोर कसाडा थपारा। तो कई दिनों से मैं एक यूनिक मूवी का वेट कर रहा था जो suspense, क्राइम, रोमांस इन सब से हटकर जस्ट अमेजिंग हो एंड ये मूवी काफी हद तक मुझे सेटिस्फाई कर पाई है। तो कसाडा थपारा एक तमिल हाइपर लिंक मूवी है जिसमें आपको छह अलग अलग कहानियां देखने को मिलती है जो आपस में इंटरलिंक है एंड ये मूवी इतनी डीप है कि सिर्फ 30 से 40 सेकंड के अंदर इसके ऊपर बात नहीं किया जा सकता। तो अगर आप एक यूनिक कंटेंट देखना चाहते हो तो ये मूवी आपको डेफिनेटली देखनी चाहिए। मूवी के लीड रोल में आपको बहुत से साउथ एक्टर देखने को मिलते हैं जैसे कि संदीप किशन, हरीश कल्याण एंड रेजिना कैसेंड्रा, जिन्होंने फिल्म में अपना बेस्ट दिया है। तो इस मूवी को भी आप सोनी लिव के ऐप पे देख सकते हो। नंबर थ्री नयट्टू। अंजम पथीरा के बाद कुंचाको बोबन की अपकमिंग मूवीज के लिए मैं काफी एक्साइटेड था, क्योंकि जो एक्सपीरियंस मुझे अंजम पथीरा देखकर मिला, मैं होप कर रहा था कि कुछ ऐसा ही मुझे नयट्टू में भी देखने को मिले, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। ये पॉलिटिकल Thriller मूवी आपको एक भी परसेंट निराश नहीं करती। सभी स्टार कास्ट की अच्छी परफॉर्मेंस के साथ इसकी interesting plot and tight screenplay आपको मूवी में एंगेज रखती है। तो नयट्टू मूवी की कहानी है तीन पुलिस ऑफिसर्स की, जो अपने ही पुलिस डिपार्टमेंट से भाग रहे होते हैं, क्योंकि फिल्म में इनके साथ कुछ ऐसा इंसिडेंट होता है जिसके बाद इन तीनों का सब कुछ दाव पे लगा हुआ होता है। और जो इस फिल्म में इन सभी के साथ पॉलिटिक्स की जाती है वो तो फिल्म को और भी देखने लायक बनाती है। तो यह मूवी नेटफ्लिक्स पे मौजूद है, जिसे आपको मिस नहीं करनी चाहिए। नंबर टू, मेस्ट्रो एंड भ्रमम। तो ये दोनों ही मूवीज बॉलीवुड suspense मूवी अंधाधुन का तेलुगु एंड मलयालम रीमेक है, जिन्हें हाल ही में हॉट स्टार पे एंड प्राइम वीडियो पे रिलीज किया गया है। मेस्ट्रो मूवी के लीड रोल में है नितिन, तमन्ना भाटिया एंड नभा नतेश। वहीं पे भ्रमम में आपको पृथ्वीराज सुकुमारन, उन्नी मुकुंदन, राशि खन्ना एंड ममता मोहनदास लीड रोल में देखने को मिलती हैं। सच कहूं तो जिस परफेक्शन के साथ अंधाधुन फिल्म बनाई गई थी, चाहे जितनी भी इसकी रीमेक बनाई जाए वो उसके रेंज को मैच नहीं कर पाएगी।
क्या हुआ?
ऑटो ने रास्ता रोका है।
पीछे ऐश्वर्या राय का फोटो लगा है क्या?
और यही वजह है कि मेस्ट्रो एंड भ्रमम को देखने के बाद मुझे कुछ खास मजा नहीं आया। हाँ, एक चीज जो मैंने नोटिस की वो ये है कि भ्रमम फिल्म मुझे थोड़ी कॉमेडी साइड पे लगी, क्योंकि कुछ सीन्स में जहाँ पे अंधाधुन काफी सीरियस हो जाती है वहाँ पे भ्रमम फिल्म मुझे थोड़ी फनी लगी। नंबर वन, काली। तो D Q and Sai Pallavi star ये Thriller मूवी आपको पसंद आने वाली है, क्योंकि डी क्यू की एंगर मैनेजमेंट इशू वाला ये कैरेक्टर फिल्म को नेक्स्ट लेवल पे ले जाता है। साथ ही जो इसकी बीजीएम है वो एक्शन सीन्स को और भी थ्रिलिंग एंड ऑसम बनाती है।
సార్ చెప్తే అర్థం కాదా?
तो काली एक मलयालम Thriller मूवी है जो हॉट स्टार पे मौजूद है। ये मूवी कहानी है सिद्धार्थ की, जो बहुत ही गुस्साइल इंसान है और जिसे छोटी छोटी बातों पे भी बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है, जिसे वो कंट्रोल भी नहीं कर पाता। तो एक दिन जब साई पल्लवी एंड डी क्यू एक एंगेजमेंट को अटेंड करने के लिए जा रहे होते हैं, तभी वो दोनों एक ऐसे ढाबे पे चले जाते हैं जहां पे वो दोनों सेफ नहीं होते। एक्चुअली इस मूवी की सेकंड हाफ बहुत ही ज्यादा औसम है, जो सिर्फ आप मूवी को देख कर ही फील कर पाओगे, तो इसे आप मिस मत करना। ये फिल्म आपको हॉट स्टार पे देखने को मिल जाएगी। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, जिसमें मैंने कुछ नया ट्राई करने की कोशिश की है। बहुत ही जल्द हम हिंदी डब्ड मूवी की भी बात करेंगे, तो उस वीडियो का इंतजार कीजिएगा। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। And thanks for watching.